तो ये हमारा टेक्स्ट का लास्ट जो है वो टेक्स्ट कमांड का लेक्चर है जिसमें हम टेक्स्ट हाइट को फिक्स करना सीखेंगे। अक्सर डिज़ाइनिंग ड्राइंग जब हम कर रहे होते हैं, वर्क कर रहे होते हैं, so most of the time हमें एक यूनिफॉर्म टेक्स्ट चाहिए होता है। ये नहीं होता कि एक टेक्स्ट आपने सपोज लिख दिया सिक्स फीट हाइट के अंदर, एक लिखा आपने ट्वेल्व के अंदर। So we need a uniform uniformity in in our drawing. तो मोस्ट ऑफ द टाइम काफ़ी सारे टेक्स्ट हम सेम कर रहे होते हैं। हम देखते हैं कि किस तरह अगर हम टेक्स्ट की हाइट को फिक्स करना चाहें हम कर सकते हैं। इसके साथ हम पैरेलल एक दो ऑप्शन भी देख लेंगे कि अगर हमने मल्टी लाइन टेक्स्ट के अंदर अगर हमने एंगल पे लाइन लिखनी हो तो कैसे करते हैं। जस्टिफाई कमांड की ऑप्शन यहाँ पे भी मौजूद है और उसको हम ऑपरेट करके देखेंगे। उस जस्टिफाई कमांड में हमारे पास सेम ऑप्शंस मौजूद होंगी जिस तरह हमने पहले देखी हैं कि आप टॉप लेफ्ट करना चाह रहे हैं, टॉप राइट, टॉप जो हमने आ, देखी हैं in in single line text. So quickly जो है अब हम मूव uh, करते हैं ताकि हम टेक्स्ट हाइट को फिक कर फिक्स करना सीखें और इसके साथ एसोसिएटेड रोटेशन की बात भी हम कर लेंगे कि हम we can rotate actually our text in multi line as well, जिस तरह हमने सिंगल लाइन में किया था। सो, अब हम बढ़ते हैं कैड की तरफ ताकि uh, हम इन तीन चार ऑप्शन को फॉर्मली ऑपरेट करके देखें। तो हमारे पास हमारी प्रीवियस ड्राइंग हमने ऑप्शंस देखे हैं। एम टी कमांड हम इस्तेमाल करेंगे आइंदा के लिए क्योंकि ये हमारा टाइम भी सेव करेगी। सो एम टी पहला पॉइंट स्पेसिफाई, पहले हमने क्या किया था, फर्स्ट पॉइंट स्पेसिफाई करने के बाद हमने सेकंड क्लिक भी कर दी थी तो उसने ये ऑप्शंस दे दिए थे टेक्स्ट फॉर्मेटिंग के सारे option. But now what will do, escape का बटन प्रेस करते हैं। सो एम टी एंटर करने के बाद फर्स्ट क्लिक करने के बाद हम नीचे आएंगे और हम ऑप्शंस देखेंगे। इन ऑप्शंस में अगर आप देखें तो काफ़ी सारी ऑप्शंस मौजूद हैं। एक दो ऑप्शन मैं यहाँ पे आप परफॉर्म करता हूँ और रिमेनिंग ऑप्शंस जो हैं वो आपने ख़ुद से इनको वन बाय वन एक्सप्लोर करना है और इन पर वर्क करना है। हम बात कर लेते हैं टेक्स्ट हाइट की, और हाइट की हमने इंपॉर्टेंस देखी है कि काफ़ी जगह पे काफ़ी ड्राइंग्स के अंदर हमें बड़ी एक फिक्स टाइप की हाइट चाहिए होती है, से ट्वेल्व इंचेस है, टेन इंचेस है। नॉर्मली जब हम ड्राइंग में बात कर रहे होते हैं तो इंचेस में हम कह रहे होते हैं, तो वो डिपेंड करता है कि हम विजिबिलिटी जो है वो रीडेबिलिटी टेक्स्ट की होनी चाहिए। सो हम हाइट पे क्लिक करते हैं। So he is asking us actually to specify text height, से हम ट्वेंटी फीट। सो अब जब हमें ट्वेंटी फीट स्पेसिफाई कर देंगे, अब ये वाली जो हमारी हाइट है, this height will remain constant throughout our drawing. हम जो है अब हमारी एक्चुअली इस टाइम हाइट हमने क्योंकि काफ़ी कम रखी है और हमारा जेड एंटर एंटर करके चेक करते हैं तो ड्राइंग लेवल जो था तो ये हमारे पास शायद हाइट है जो अभी हमने जिस टेक्स्ट को लिखा है। तो हमने इसको काफ़ी जो है वो जूम आउट किया हुआ था क्योंकि तो उसने तो ये ए बी सी डी। अब हम इसको सामने रखते हैं और अगेन हम दोबारा जो है यहाँ से पिक कर लेते हैं और एक और टेक्स्ट ऐड करने की कोशिश करते हैं। सो ए हम ए बड़ा लिख लेते हैं क्योंकि पहले हमने सो ए बी सी डी। अब अगर आप नोट करें।
तो आप हमारी जो है वो टेक्स्ट हाइट टोटली फिक्स हो चुकी है। अब किसी भी ड्राइंग के अंदर जब हम ये देख रहे होंगे, अब हम एक और, एक और हम डिजिट अगेन लिख लेते हैं। So this text height now is fixed, so whatever we want to write everything will be written in, in same text height. तो इस तरह हम टेक्स्ट हाइट को फिक्स करते हैं। All we need to do is M T is short की। हमने क्या किया, फर्स्ट पॉइंट क्लिक करने के बाद सेकंड कर्सर को क्लिक नहीं करना और यहाँ पे हमने हाइट पे जैसे क्लिक की तो आप नोट करें तो 20 फीट ऑलरेडी हाइट आई हुई है। So whatever you want to write here, अब again there is no hard and fast rule कि कितनी हाइट होनी चाहिए, it depends on nature of project you are doing, क्या कौन सा प्रोजेक्ट कर रहे हैं, उसके क्या तकाजे हैं। बाज़ दफ़ा ये चीज़ें क्लाइंट ही बता देता है, या आप अगर Freelancing पे वर्क कर रहे हैं तो जहाँ पे जिस जगह पे आपने भेजने हैं वो कुछ चीज़ें खुद ही शायद आपको ऑलरेडी सेट कर देते हैं। सो, जैसे हमने फर्स्ट क्लिक की, अगेन हम एम टी एंटर करके फर्स्ट क्लिक करने के बाद अब हमारे पास और ऑप्शन भी मौजूद है जिसमें जस्टिफाई, जैसे हम जस्टिफाई पे क्लिक करते हैं आप नोट करें so same options are again there, top left, top centre, top right, middle left, middle centre. So कहीं पे भी आप क्लिक करें और आप सपोज करें कि ये आपका टॉप लेफ्ट है, अब आप देखें तो उससे राइट साइड पे आपको लिखना स्टार्ट कर देगा। और अगर अब आप, मैंने दोबारा, अ, स्पेस का बटन एंटर कर दिया तो कमांड एग्जीक्यूट हुई है। जस्टिफाई में हम बात कर देते हैं, अ, फॉर एग्जांपल, अ, टॉप राइट की, तो अब ये राइट लिमिट आप स्पेसिफाई करें तो उससे लेफ्ट साइड पे लिखेगा। तो ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं, ज़रूरत नहीं है हमें करने की। हम लास्ट एक दो ऑप्शंस देख लेते हैं, दैट इज, अ, दी रोटेशन। बाकी ऑप्शन, अ, वन बाय वन आपने देख रहे हैं। रोटेशन के ऑप्शन को हम देख लेते हैं, हम इस पर क्लिक करते हैं। So he is asking us to specify angle of rotation. Angle हम यहाँ आर्थो ऑफ करके एंगल 45 दे के एंटर करते हैं। तो अब हम जहाँ पे भी क्लिक करेंगे, अब आप नोट करें, so everything will be written at 45 angle. So this is how you can, you can write in angle. So क्या हमने किया है, all we need to do is command execute करने के बाद फर्स्ट क्लिक, और हमारे पास ऑप्शंस मौजूद हैं। We can pick any option, we can choose any option and we can work on those options. अब, आ, हमने यहाँ पे, आ, due to certain time limitation, और मैं खुद भी चाह रहा हूँ कि आप खुद से कुछ प्रैक्टिस करें। ये रिमेनिंग लाइन स्पेसिंग कैसे कम कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं, स्टाइल्स में आएंगे, विड्थ, कॉलम, सो आपने इनको, आ, खुद एक्सप्लोर करना है। तो इस तरह हमने, आ, क्विकली जो है वो टेक्स्ट कमांड को यहाँ पे एंड किया है। Again there are, uh, certain remaining things जो आप खुद वर्क करेंगे, और अगर आपकी क्वेरीज होंगी तो हम उनको एड्रेस करेंगे। तो इस टॉपिक के अंदर हमने अपनी टेक्स्ट कमांड को, आ, फॉर्मली कंक्लूड किया है, और, आ, ये जो हमारा टॉपिक था इसमें हमने टेक्स्ट हाइट को, आ, फिक्स करना सीखा है, और इसके साथ हमने, आ, रोटेशन की बात की है और जस्टिफाई के ऑप्शन भी मौजूद थे। सो आई होप कि, आ, इस कमांड के आने के साथ आगे जाके जब हम फॉर्मली projects करेंगे तो हमारी पेस भी ज़्यादा होगी और हमारे projects ज़्यादा अट्रैक्टिव बनेंगे।